हलो बच्चों कैसे हैं आप लोग बच्चों आज मैं आप लोगों को Inverged Trigonometric Functions में कुछ important problems बताने वाला हूँ जो आपके board exam में या तो पूछा जा चुका है या पूछा जाने का chances है ये सारा problems आपको चाहे question bank हो या model paper हो या guess paper हो हर जगा आपको मिल जाएगा तो आप शुरू से लेके लाश तक मेरे साथ बने रहिए और हर problems के solution को इतना अच्छा से सीख लो यार ताकि आपके board exam में objective में पूछे या subjective में पूछे आप आराम से solve कर सको तो उससे पहले यदि आप मेरे चैनल पे पहली वार आये हैं तो चैनल को subscribe करके bell icon को जरूर प्रेस कर लें और वीडियो को like और share तो करें ही आप लोग like करने में थोगा कटोती करते हो like जरूर किया करो तो आए देखते हैं आज का class हम लोग शुरू करते हैं देख लिजे यदि बात किया जाए पहला problem का तो ये objective में भी पूछा जा सकता है और short questions में भी पूछा जा सकता है और बड़ा ही अच्छा है कुछ नहीं है बड़ा आराम से आप solve कर सकते हो आप देख लिजे 10 और cot का term है तो यदि हम लोग 10 और cot का ऐसे तो एक formula ही होता है यदि formula आपको पता हो तो हम लोग जानते है क्या देख लिजे 10 inverse x और पलस में cot inverse x के बराबर में होता है pi by 2 होता है तो यदि आप इस हिसाब से देखोगे तो देख लिजेगा ये हो जाएगा cot और ये जो आपको दिख रहा है 10 inverse x plus में cot inverse x बराबर pi by 2 तो इसके जगा पर हम लोग क्या रखते हैंगे pi by 2 और ये बात किया जाए pi by 2 का तो देख लिजे cot pi by 2 यानि cot 90 तो cot 90 का मान क्या होता है 0 ये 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 अब्जेक्टिव में पूछा जाए तो आप इस तरह से solve कर सकते हो आप अराम से जवाब दे सकते हो पर ये इस सब्जेक्टिव में पूछेगा तो थोड़ा सा ये ऐसे भी solve कर दोगे तो marks मिलेगा ऐसा नहीं की नहीं मिलेगा लेकिन ये आप चाहो तो थोड़ा सा इसको और थोड़ा सा 24 step बहा के solve कर सकते हो कैसे आईए हम आपको वही बताते है तो वह सकते रहिएगा और सीखने का कोशिश किजेगा कुछ नहीं है सबसे पहले देख लो यहाँ पे cot inverse है तो cot inverse को आप फ़ले 10 inverse में change कर लो कैसे आईए हम change करके दिखाते हैं हम लोग formula जानते हैं cot inverse x के बराबर में होता है 10 inverse 1 बटे x सबको पता है तो आप आईए इसको तोड़िए आप तो बोलिएगा क्या हो जाएगा cot और देखना यह हो गया 10 inverse a और पलस में देख लो cot inverse x बराबर 10 inverse 1 बटे x तो cot inverse x बराबर क्या हो जाएगा आपका 10 inverse 1 बटे x 10 inverse, याद है जी, x plus में y divided by 1 minus में x into y, यह formula होता है, आप इस formula का जहाँ पर use करो, तो अब देखिएगा आपका क्या हो जाएगा, cot, और देखना तो यह आपका हो गया 10 inverse, ध्यान देना और बताना, क्या होता है x plus y, यानि हो जाएगा a plus में 1 बटे a, और बटे 1 minus में x into y, देख आपका क्या आ गया, अब यदी बात किया जाए, तो आप देखिए, आपको समझ में आ जाएगा, आपका क्या आ गया, देखो, ध्यान देना, तो देखेगा तो अब आपका यह हो जाएगा, cot, और देखो, क्या हो गया 10 inverse, और देखो तो बच्चा, क्या है a plus में 1 बटे a, यदि आप वास्तम में समझदार हैं, तो 1 minus, और देख लिजे, यह दोनों कट गया, तो कितना बचा, 1, और देख लिजे, आगे बढ़ाए, यह हो गया cot inverse, और यह हो गया cot, और यह हो गया 10 inverse, यदि आपको पता हो, तो a plus में 1 बटे a, और 1 में से 1 गया, क्या हो गया, 0, और यह आपका क्या हो जाएगा, undefined, यानि infinity, और अब यदि बात किया जाए, तो आप देख लिजे, यहाँ पे 10 में कितना degree का मान undefined होता है, तो सब को पता है, 10, 90 degree का मान undefined होता है, यहाँ पे कितना आपका हो जाएगा, pi by 2, और यदि बात किया जाए, तो cot pi by 2 का मान क्या होता है जीर हो तो यह दो में है दोनों में से आप किसी भी तरह से सॉल्ब कर सकते हो ऐसा नहीं है कि s Quin को रहन J कि पूछेगा तो पहला में इसा सोच रहे हैं कि sin inverse x plus sin inverse y के formula पे तोड़ देंगे हाँ आप तोड़ सकते हो और बना सकते हो वो से मतलब उस मेठर से तो आप लोग इसको solve कर ही लोगे हमको अच्छा से पता है लेकिन हम कुछ और concept सिखाते हैं बात समझ रो ताकि मज़ा है तो आप देखेगा कुछ नहीं है आप इसको change कर लो और जिसके पास जाना है वहाँ चले जाएए जैसे आप धियान दिजिएगा हम सबसे पहले जो है change करने का कोशिज करते हैं मान लेते है ठीटा बराबर इसको change कर दो sin inverse 2 root 2 divided by 3 यही है न तो अब देखेगा तो इधर भेज दो कितना हो जाएगा sin theta बराबर 2 root 2 divided by 3 और sin theta के बात किया जा तो P by H अब देखो P और H का तो मान है अब मान चाहिए हमको किसका B का तो आएए B का भी मान निकाल लेते हैं therefore B बराबर हम लोग जानते हैं under root H square minus में P square अब बोलना तो B बराबर कितना हो जाएगा H square तो H का मान 3 है 3 का square कितना हो जाएगा 9 और देखो P square तो P क कितना है 2 root 2 2 2 4 2 8 या यह हो जाएगा 8 यह आप देख लिजे बी का 1 कितना है जाए 1 अब सोच लिजे जिसको change करना होता है सबसे पहले हम उसको मान लेते हैं मानने के बाद देख लो P B और H तीनों का मान निकाल लेते हैं और जब तीनों का मान निकाल लेते हैं तो कोई भी कितना आसानी से इसको हम सॉल्व कर लेंगे आप देखेगा तो अब देखो तो हम कौस ठीटा का मान निकाल लेते हैं तो बोलिएगा कौस ठीटा बराबर क्या होता है B by H और अब देखो B तो देख लिजे B का मान मेरे पास क्या है 1 और यदि बात किया जाए H का तो देख तो H का मान मेरे पास क्या है 3 और अब यदि हम आप से ठीटा का मान पुछ है तो कौस को उधर भेज़ो कितना हो जाएगा कौस इनवर्स 1 वाए 3 आगया जी और यदि बात किया जाए ठीटा का तो देख लिजे ठीटा हम किसको माने है साइन इनवर्स को न तो आप देख ल नहीं है यार साइध आप भी समझ रहे होंगे कि हम कौन सा कंसर्ट पर इसको लेके जा रहे है नहीं तो आईए हम आपको दिखा रहे है तो चलो प्रोब्लम को लेके चलते है साइन इनवर्स 2 रूट 2 डिवाइड़ वाइ 3 और कॉलस में कितना है साइन इनवर्स 1 वाटे 3 देख लो इतना के बराबर में हमको पाइवाट 2 लाना है यही ना आ जाएगा यार आ जाएगा नहीं आ गया देखो यह जो साइन इनवर्स 2 रूट 2 बटे 3 है देखो इसका मान हम लोग यह निकाले हुए हैं क्या तो इसके जगा पर हम लोग यह भी रख सकते हैं तो चलो तो कितना हो जाएगा? कॉस इनवर्स 1 बटे 3 और देख लिएगा प्लस में आपका कितना हो गया? साइन इनवर्स 1 बटे 3 और यह भी आप समझदार हैं और यहँ फॉर्मूला आप याद किये हैं तो देख लिए इसका होता है हम लोग डाइरेक्ट जानते हैं हम लोग जान तरह को पडूबहु सब पहले आपको जो है चेंज करना पड़ेगा कि अपको इसका कौकि सबसे पहले आपको यह होना चाहिए कि कहांप रचान्ज करना है तो हम आपको कलास में बताये हुए कि सबसे आसान होता है 10 से बनाना, इत कोट है। यह तो डिरेक्ट चला जाएगा 10 के पास और कॉसे को 10 में चेंज करना है यही ना और अभी Freeman बिशिक जिखाए। कि जिसको भी चेंज करना है उसको मान लो, ताज़ो मान लेते हैं, ठीटा बराबर मान लेते हैं, कॉसेक, sorry, क्या, कॉसेक इंवर्स रूट 5, यही न, तो अब देख लिजिएगा आपका यह क्या हो जाएगा, कॉसेक ठीटा बराबर रूट 5, यदि कुछ नहीं है तो कितना ह है, यहीं देख लिजिएगा, कॉसेक ठीटा बराबर क्या होता है, एच बटे पी, तो मान किसका चाहिए, बी का, और यदि बात किया जाए, बी का, तो बी बराबर हम लोग क्या जामते हैं, देख लो, एच स्क्वाइर माइनस में पी स्क्वाइर, अब देखना, बी कर你 चाहिए, बी का मान अगया, और एच का मान अगया, तो आप लोग जहाना चाह रहे, नहीं चाहता हैं, हम लोग चाह रहे हैं, कि 10 के पास चले जाए, यही अट का मान निकाल लो यार, कैसे, आए, आए, हम निकाल की दिखा देते हैं, तो देख तें ठीटा बराबर क्या होता है P बटे B अब यहीं बात कहाई जाए P का तो P का मान कितना होता है 1 और यहीं बात कहाई जाए जाए तो बताओ ठीटा वराबर क्या हो जाएगा तो 10 को हम उस साइट भेज जाएंगे तो आपका कितना हो जाएगा 10 इंवर्स देख लो कितना 1 बटे 2 अरे यार यह 10 को उधर भेजोगे ठीटा बराबर 10 इंवर्स 1 बटे 2 होगा न और यदि बात किया जाए ठीटा का तो देख लो यह ठीटा है ठीटा का मान हम लोग कॉसेक इंवर्स रूट 5 है तो ठीटा के जिगए पे कॉसेक इंवर्स रूट 5 को रख सकते हैं तो रख दो कितना हो जाएगा कॉसेक इंवर्स रूट 5 के बराबर में आपका आ गया 10 इंवर्स हाफ और अब क्या अब तो यह साफ हो गया आप खुद देख लिजे आप जो है कॉसे इन्वर्स को 10 इन्वर्स में चेंज करके लेके चले गया और अब तो कुछ नहीं है यार अब इसको लेके चलो और फरूमुला में इतना तो जरूर आपको पता होगा, हम लोग जानते हैं कि cot inverse x के बराबर में होता है 10 inverse 1 बटे x, यह तो फर्मूला सब जानते होंगे, cot inverse x बराबर होता है 10 inverse 1 बटे x, तो देखे लो, cot inverse x को 10 inverse 1 बटे x कर दिए, प्लियर है, और यदि बात कहा जाए यह कॉसेक का, तो देखे तो इसका मान हम लोग 10 के टर्म में निकाल चुके हैं, तो रख दो इसके जगापर, क्या हो जाएगा, 10 inverse, हाँ, और हम क्या, अब तो फर्मूला आपका आ गया, आप देख लीजे, 10 inverse x पलस में, 10 inverse y दिख रहा है, आईए, फर्मूला भी लिख देते है, 10 inverse, sorry, 10 inverse x और पलस म और अब क्या, इस फर्मूला में आपकर किजे, तो बुलिएगा 4 into 10 inverse x, तो x के जगापर कितना है, 1ップ3, पलस में y, तो y के जगापर कितना है, 1ップ2 और डिवाइड़ है, 1- sub 1-x, तो x के जगापर कितना है, 1ップ3, और इंट तो y तो y के जगापर कितना है, 1ップ2, बात समझ रहे ह इसका कल्गोलेशन करेंगे जो प्रूफ करने के लिए दिया हुआ है वह आए गहीं कैसे आई हम दिखाते हैं देख लो यहांपे है आप वीडिव के स्क्रीन सट ले ले लेना हम को मिटाते हैं हम इसको मिटाते हैं आप देखिएगा अब यह दी बात किया जाए तो अब तो आता है न जी वहीं देख लिए 6 और 6 आपका क्या हो गया कैंसिल तो अब बोलना 4 और यह आपका आ गया 10 इंवर्स दो और 3 कितना हो जाएगा 5 और 6 में से एक जगात कितना हो गया 5 पांच पांच मात कैंसिल हो गया क्या चलिए आगे बहाते हैं अब देखेगा यह हो गया और यह आपका हो गया 10 इंवर्स 1 और याद किजिए यदि पहले वाला वीडियो आप देखे हैं तो डिरेक्ट निकालने का आपको आपको कंसेप्ट सिखाए हुए है क्या क्रेबाबु जैसे पलस में दिखेगा न तो आपको डिरेक्ट सोचना है कि यह इसमें कितना का मान होता है अर्थ 10 में कितना डिग्री का मान होता है तो 45 आप दीग्री का याराज पाई फोर का तो आप देख लिए कितना हो जाएगा फोर और इनटू इसको आप इसको कर सकते हैं लेकिन उससे पहले आपको इसको इसमें आपको X का मान निकालना है यही न और पलस में यह आपका हो जाएगा कॉस इनवर्स X देखो यहाँ पर साइन है यहाँ उस साइड भेजोगे तो कितना हो जाएगा साइन इनवर्स देखो न जी यहाँ साइन है उस साइड भेजोगे क्या हो जाएगा sin inverse और कितना 1 है तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 1 कोई दिक्कत नहीं ना sin को उस साइड भीजर sin inverse 1 हो गया clear है चलिए आगे बढ़ाते हैं अब देखो तुम्हारे पास क्या क्या रास्ता है या तो इसको उधर भेज दो तो आपका क्या हो जाएगा sin inverse x और minus में sin inverse y का formula लग जाएगा या कुछ और भी आप सोच सकते हो क्या आईए हम आपको बताता है देखो यहाँ पे यह जो आपको 1 दिख रहा है है ना पलस में दिख रहा है यह जो 1 आपके पास है यह पलस में है और जब पलस में रहता है तो हम direct सोचते है कि यह वहला इसमें कितना का मान अर्थार तो sin में 1 कितना का मान होता है तो sin 90 degree का मान 1 होता है तो रख दो तो अब देखिएगा यह क्या हो जाएगा यह आपका हो जाएगा sin inverse 1 by 5 और पलस में आपका क्या हो जाएगा cos inverse x देखो तो sin 90 का मान 1 होता है तो इसके जगा पर आपका क्या हो जाएगा 90 degree और अब यदि बात किया जाए तो अब देखिएगा यह आपका हो गया sin inverse 1 by 5 बराबर में यह हो गया और देखो तो यह cos inverse x पलस में है ना यदि उस साइट भेजोगे तो कितना हो जाएगा minus में cos inverse x बच्चा यदि आप वास्तव में formula जानते हैं ना तो ऐसा हम क्यों किये यह आपको समझ में आ रहा होगा आए हम आपको दिखाते हैं हम लोग क्या जानते हैं पले दियान से देखना हम लोग जानते है sin inverse x और पलस में cos inverse x का मान क्या होता है pi by 2 सबको पता है तो यदि हम आप से पूछ हैं कि बताओ बावू sin inverse x के बरावर में क्या होगा तो pi by 2 और यह पलस में cos inverse x है तो लिख दो यार और आ गया अब क्या अब क्या सोच रहे हो इतना आसानी से solve हो जाएगा यह आप लोग सोचे भी नहीं होंगे है ना तो यही तो concept है बाबू चलो अब देखो तो कितना हो जाएगा sin inverse 1 बटे 5 बरावर में यह है और देख लिजे इसके जगा पर हम लोग क्या लिख सकते हैं sin inverse x यही ना और अब क्या बच्चा यह हो गया 1 बटे 5 और अब देखना sin inverse है उस साइड भजोगत क्या हो जाएगा sin और देख लो जहां क्या है sin inverse x हम कुछ नहीं किये है पहले बात को समझो हम क्या किये जहां पर कुछ नहीं किये यह sin inverse को उधर भेजे तो क्या आपका हो गया sin और सब को पता है सब जानते हो कि sin और sin inverse x के बराबर में आपका क्या होता है x होता है तो अब देखिएगा यह 1 बटे 5 और बराबर में इसका क्या हो गया x therefore देख लो x का मान 1 बटे 5 आगे है क्या चलिए अगला question देखते है यह भी आपका अच्छा question है और आपके board exam में ना जाने कितनों वार पूछा जा चुका है यह सब को जरूर आप अच्छा से तयारी कर लो बात समझ रो चलिए आईए देखते हैं आगे बढ़ाते है तो देख लो क्या है 2 10 inverse half और पलस में 10 inverse साफ साफ नहीं है यही ना चलो आगे बढ़ाते हैं सबसे पहले तो आपको दिख रहा होगा कि 2 10 inverse x का जहां पर formula लग रहा है तो सबसे पहले हम आपको formula लिख देते हैं आप लोगों को formula यादी होगा 2 10 inverse x बराबर में होता है 10 inverse 2 x और divided by 1 minus में x square सबको पता है यह formula होता है तो सबसे पहले इस formula पर तोड़िए तो कितना हो जाएगा बताइएगा 10 inverse बोलना 2 और x x नहीं x के जगा पर half है तो half और divided by 1 minus में x square यानि half square लिख दिए और पलस में जो भी है आप चाप लिए तो यह कितना हो गया 10 inverse 1 बटे 7 चलो इसको आगे बहाता है आगे बहाता है आगे बहाता है दो बच्चा और देख लो क्या होगा चलो तो अब बताना तो यह आपका हो गया 10 inverse calculation करो यह हो जाएगा 2 बटे 2 चलो एकदम easy से calculation करते हैं और 2 काई square 4 तो यह हो जाएगा 4 minus 1 और बटे कितना हो जाएगा 4 होगा जी देखो न जी यह 2 काई square हो जाएगा 4 4 यहाँ आएगा 4 minus 1 बटे 4 हाँ सही है और पलस में आपका यह हो गया 10 inverse कितना 1 और बटे क्या 7 और अब क्या बच्चा देख लो 2 और 2 कट गया अब आप लोग देख लिजेगा यह जो 4 दिख रहा है यह तो आपका ऊपर चला जाएगा तो यह हो जाएगा चार और नीचे में कितना हो जाएगा 3 और पलस में यह आपका कितना हो गया 10 inverse 1 और बटे क्या 7 क्या फिर फर्मूला लिखे है अब तो फर्मूला आपको आज भी आज के क्लास में भी 2-3 बार हम लिख चुके है यार फर्मूला याद हो गया होगा आपको 10 inverse x plus 10 inverse y यही ना आज आज ओ फर्मूला लिखते हैं तो यह आपका हो गया 10 inverse x यानि 4 बटे 3 पलस y यानि 1 बटे 7 और divided by 1 माइनस में x यानि 4 बटे 3 into y यानि 1 बटे 7 यह फर्मूला होता है 10 inverse x plus 10 inverse y के बरावर में क्या होता है 10 inverse x plus y divided by 1 माइनस में x into y यह होता है चलिए आगे बढ़ाते हैं अब आप लोग देखिएगा आपका क्या हो जाएगा 10 inverse साचोख 28 3 गुना 1 3 और बटे 7 कितना? 21 फिर देखना 7 कितना? 21 और माइनस में 4 और बटे 7 21 कुछ नहीं आई यह और यह कट गया और अब आप लोग फुद देख लिजे 10 inverse बोलो 283 कितना हो जाएगा 31 और बोलो 21 में से 4 जाएगा कितना होगा 17 और यह आपका क्या हो गया अंतर हुआ तो देख लिजे यह जितना भी प्रोब्लम आपको हम बताए यह सारा प्रोब्लम आपका most important है तो आप अपना board exam देने से पहले जरूर प्रतियक प्रोब्लम को आप अच्छा से तयार कर लें ताकि objective में subjective में कहीं भी पूछा जाए तो आप आराम से उसका जवाब दे सको और दुसरी बात आप लोग वीडियो को like और share जरूर किजिये और जरूर comment करके बताए कि आपको कैसा लगा इससे हमको यह पता चलता है कि हम जो मेहनत कर रहें इससे आपको फाइदा मिल पा रहा है या पिर नहीं मिल पा रहा है बाबाई, मिलता है